नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल technical help में। और जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा, आज हम बताने वाले हैं आपको प्ले स्टोर की आईडी कैसे बनानी है, ठीक है। तो हम प्ले स्टोर ओपन करते हैं, आपको एक एक चीज़ बहुत ही अच्छे और बेहतरीन तरीके से मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो यहाँ पर हम प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। जैसे ही ओपन करते हैं तो यहाँ पर हमें साइन इन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे ही हम साइन इन पर क्लिक करते हैं तो थोड़ी देर बाद ये प्रोसेस चलती है। हमें प्ले स्टोर की आईडी जो होती है वही सेम email ID भी होती है। आपको कभी भी भविष्य में जो है कोई डॉक्यूमेंट्स में या कोई फॉर्म ऑनलाइन करने में जब भी आपको कोई email ID मांगे तो यही email ID होगी। मैं आपको पूरी एक एक पॉइंट समझाऊंगा, आपको एक एक चीज़ की आपकी क्या email ID होती है, हर चीज़, ठीक है। तो बने रहिए पूरे वीडियो में, एकदम कंप्लीटली देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमें प्ले स्टोर जैसे ही ओपन करेंगे तो हमारे पास ये इस तरीके से ओपन आता है कि आप यहाँ पर लॉगिन कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमें लॉगिन के लिए यदि आपके पास कोई email ID होगी तो आपको इस बॉक्स में डालनी पड़ेगी, ठीक है। अब मान लीजिए हमारे पास email ID नहीं है, क्योंकि हमारे पास है ही नहीं, तो हम नई email ID बनाने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही हम क्रिएट अकाउंट पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, एकदम सरल भाषा, एकदम सिंपल सी भाषा है। तो यहाँ पर हमें जो है फर्स्ट नेम में डाल देना है अपना नाम, लास्ट नेम में जो हम लास्ट में डालते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल के रूप में क्या, जैसे कि मैं अपनी आईडी बना रहा हूँ तो मेरा नाम है राजीव कुमार, ठीक है। तो फर्स्ट नेम में डालेंगे हम राजीव और लास्ट नेम में डालेंगे कुमार, ठीक है। यही होता है फर्स्ट और लास्ट नेम का मतलब, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर किसी और नाम से बना रहा हूँ, जैसे हर्षित कुमार नाम से बना रहा हूँ, तो फर्स्ट नेम में डाल दूंगा मैं Harshit, H A R S H I T, Harshit, और लास्ट नेम में Kumar, K U M A R, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट और लास्ट नेम, ठीक है। अब उसके बाद हमें कर देना है नेक्स्ट। तो जैसे हम नेक्स्ट बटन पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो अगला पेज होगा वो कुछ इस तरीके से होगा, जहां पर हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी कि जन्म तिथि भरनी होती है। तो जन्म तिथि हमें यहाँ पर सबसे पहले जो आपको डेट का ऑप्शन दिख रहा है इस पर हम क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर ये खाना जो है इसमें हमें भर देना है, जो भी आपकी डेट है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, और या आपको क्लियर याद नहीं है तो आप कोई भी डेट दे सकते हैं, ठीक है। आपको नहीं है अगर याद तो कोई भी डेट दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर महीना भर दीजिए, जो भी आप समझे महीना। यहाँ पर ईयर में आपकी जो है किस ईयर को आपको जन्म हुआ था, ठीक है, तो वो यहाँ पर भर देने के बाद यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा जेंडर का, ठीक है। तो जेंडर के ऑप्शन में आप यदि लड़की हैं तो फीमेल कर दें, लड़का है तो मेल कर दें, ठीक है। उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पर इस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, अब हमारी email ID यही है वो, ठीक है। यही हमें अपनी email ID का नाम देना है, ठीक है। तो वो नाम क्या, ये तो हमारा नाम जो हमने नाम दिया था ना, वो तो हमारा नाम होगा कि हमारी ये email ID है, ठीक है। अब हम email ID किस नाम से रखें, ठीक है, तो यहाँ पर हमें वो नाम भर देना है। एग्जाम्पल के रूप में अब आप कहेंगे क्या नाम, देखिए जैसे आप अपनी email ID बना रहे हैं ना, तो आप अपने ही नाम से बनाओगे। जैसे कि मैं बना रहा हूँ तो मैं हर्षित नाम से ही बना रहा हूँ, तो H A R S H I T, ठीक है, ये मैंने हर्षित डाल दिया है। अब, अब ये मेरी email ID अभी नहीं है, ठीक है, अभी तो मैंने सिर्फ नाम डाल दिया है। अब गूगल सर्च करके बताएगा कि आपको ये email ID मिली हुई है, ठीक है।
यहाँ पर हम जैसे ही नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यदि आपको लिखा देखे their surname is taken try another, ठीक है, तो आप ये कह रहा है कि ये नाम बहुत से लोगों ने बनाया हुआ है इस email ID के नाम से, तो आप इसमें कोई और संख्या भर दें। तो यहाँ पर चलिए कोई संख्या भर देते हैं, जैसे मैंने हर्षित और ट्वेल्व लिख दिया, यानी कि बारह लिख दिया, कोई स्पेस नहीं देना है, ठीक है। और उसके बाद हम फिर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो जैसे हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो है आ चुकी है अवेलेबल एच के ट्वेंटी सेवन नाइन और फोर टू, ठीक है। यदि आपको ये email ID अच्छी लगती है तो ठीक है, नहीं लगती है तो आप फिर नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए और फिर नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए, मतलब नेक्स्ट पर क्लिक करते जाइए जब तक आपको अच्छी एक email ID नज़र ना आए। यानी तो यहाँ पर आ जाती है एच के ग्यारह पचास छः सौ तेईस, ठीक है। अब चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे इस पर क्लिक कर देता हूँ और इस पर ये जो है बॉक्स में फिट हो जाती है। बॉक्स बॉक्स में फिट होने के बाद हमें नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही नेक्स्ट बटन पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अब हमें पासवर्ड बनाने के लिए बोलता है, जो कि हमारा लाइफ टाइम इस email ID पर पासवर्ड रहेगा। जब भी हम किसी अन्य फ़ोन में लॉगिन करेंगे तो हमें वहाँ पर देना होगा। पासवर्ड क्या रखना चाहिए हमें वो हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर आपको पासवर्ड रखना है ए से जेड तक का कोई भी एक वर्ड, ठीक है। मैं आपको बता दूँ, जैसे कि चलिए मैंने लिख दिया एच, ठीक है, एच, उसके बाद कोई सी भी संख्या भर देता हूँ जो भी आपको उचित लगे, अपना फ़ोन नंबर या कुछ भी। तो eight nine five three six sorry six ये मैंने जो है और वन नाइन ये मैंने भर दिया, ठीक है। यही मैं इसमें भर दूंगा same password H eight nine five three six one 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 nine, ठीक है, ये मैंने भर दिया। उसके बाद हमें जो है नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो हम जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो करके आ जाता है, जहाँ पर I am इन पर आपको क्लिक कर देना है और बस इस तरीके से आप जो है यहाँ पर I agree पर आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर मोर ऑप्शन में हम देखेंगे तो ये कुछ जो है परमिशंस होती हैं, कुछ सेटिंग्स होती हैं, इनको आप कर सकते हैं या नहीं करना है तो आप I agree पर क्लिक करते जाइएगा, ठीक है। और जैसे हम I agree पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारी ये email ID बन चुकी है। अब आपको बता दूं, ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ये है आपकी email ID, ठीक है। ये आपकी email ID होगी, इसको आपको याद रखना है या आप लिख भी लीजिए कहीं, ठीक है। और ये जो नीचे का अभी आपने भरा था ना फर्स्ट पासवर्ड में और कंफर्म पासवर्ड, मतलब ऊपर नीचे जो सेम पासवर्ड भरा था ना, वो आपको पासवर्ड लिख लेना है ताकि आपको आगे भविष्य में कभी email ID की कोई शिकायत ना मिले, आप कहीं भी लॉगिन हो सकते हैं फिर, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है या कहीं लिख लीजिए, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट बटन पर हम क्लिक करते हैं और जैसे ही नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते
तो यहाँ पर हम देखते हैं हमारी जो है email ID बन चुकी है। बस अब जो है एकदम कंप्लीटली तैयार हो चुकी है। यहाँ पर थोड़ी प्रोसेस है और उसके बाद कुछ सेटिंग्स है। यहाँ पर email ID बनने के बाद आप ऊपर की ओर जब जाएंगे तो यहाँ पर एक्सेप्ट पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही एक्सेप्ट पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मतलब सारी जो परमिशंस है वो हमने फॉलो कर ली हैं और यहाँ पर हमारी जो Play Store है वो ओपन हो चुकी है।
और यहाँ पर यदि अब आपको एक बात और हम आपको बता देते हैं, यदि आप अपनी जो है email ID यानी कि आपकी email ID बन चुकी है या आप Play Store ID कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है, उस पर यदि आप फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो उसके लिए भी जो है मैंने वीडियो बना रखा है। आप यहाँ पर आप देखेंगे जब आपकी email ID जो है बन चुकी होती है, जैसे कि हम प्ले स्टोर आपको ओपन करके दिखा देते हैं। यहाँ पर हम जैसे ही प्ले स्टोर ओपन करते हैं तो आप यहाँ पर देखिए थ्री लाइन्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो एच लिखा दिख रहा है ना, इस एच पर अभी आपकी फ़ोटो भी लग सकती है, मतलब फ़ोटो भी आप लगा सकते हैं। उसके लिए मैंने जो वीडियो बनाया है उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से भी इसको जो है देख सकते हैं और आगे मेरे चैनल पर भी जा कर के वीडियो देख सकते हैं। तो फ्रेंड ऐसी ही आपको चैनल पर और भी बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो मिलते रहेंगे, तो आप हमारे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करके उसके आगे जो बेल आइकन की घंटी है इसको ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आगे आने वाले जो इंटरेस्टिंग वीडियो हैं वो आपको मिलते रहें, ठीक है। यदि आप चाहते हैं कि आप किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाना वहाँ चाहते हैं तो आप हमें ज़रूर बताइए कि, कि सर हमें इसके बारे में जो है बताइएगा, तो हम उस पर ज़रूर बताएंगे। फिलहाल के लिए फ्रेंड इतना ही, कमेंट ज़रूर करिएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं next video. Thank you so much.